नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं श्री राम श्री कृष्ण मानस एवं गीता का तुलनात्मक विवेचन, भाग दो बाय डॉक्टर श्री रामकिंकरजी महाराज। आपके चैप्टर का नाम है प्रभु लीला में मन की भूमिका। श्री राम शरणम मम। भगवान श्री राघवेंद्र ने धर्म रथ का जो उपदेश दिया, वह अत्यंत संक्षिप्त है, केवल थोड़ी सी पंक्तियों में ही वर्णित है। पर हम उसका विस्तृत रूप देखना चाहें तो गीता में देख सकते हैं। और दूसरी ओर गीता में जो संक्षिप्त सूत्र दिए गए हैं, उनकी विस्तृत व्याख्या श्री रामचरितमानस में की गई है। इस तरह गीता और रामचरितमानस ये दो ऐसे दिव्य ग्रंथ हैं जो एक दूसरे के पूरक हैं तथा एक के द्वारा दूसरे को अधिक सरलता से हृदयंगम किया जा सकता है। गीता में भगवान श्री कृष्ण यद्यपि अर्जुन को दुर्योधन से लड़ने की प्रेरणा देते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जब हम गीता के अंतरंग रहस्य पर दृष्टि डालते हैं तो हमें यह दिखाई देता है कि भगवान कृष्ण भी अर्जुन से उसी भाषा का प्रयोग करते हैं जिस भाषा का प्रयोग विभीषण से भगवान श्री राम ने किया। यद्यपि भगवान श्री राघवेंद्र भी बहिरंग दृष्टि से तो रावण से युद्ध करने को प्रस्तुत हैं, लेकिन धर्म रथ का उपदेश देते हुए वे कहते हैं कि मित्र विभीषण, वास्तविक शत्रु बाहर दिखाई देने वाला यह रावण नहीं है, बल्कि सच्ची वीरता की कसौटी और परीक्षा यह है कि व्यक्ति ने अपनी आंतरिक बुराइयों को जीत लिया है या नहीं। भगवान राम कहते हैं कि महा अजय संसार रिपु जीति सकई सो वीर। बहिरंग दृष्टि से लगता है कि यह युद्ध दो राजाओं का युद्ध है, किंतु भगवान राम विभीषण का ध्यान आंतरिक शत्रुओं की ओर आकृष्ट करते हैं। गीता में भी ऐसा लगता है कि यह संघर्ष दो पारिवारिक योद्धाओं का राज्य के लिए लड़ा जाने वाला युद्ध है, लेकिन इसका उद्देश्य अगर इतना ही होता तो 18 अध्याय में उपदेश देने की कोई आवश्यकता नहीं थी। सत्य तो यह है कि उन 18 अध्यायों के अंतराल में भी वही सूत्र है जो धर्मरथ में है। समाज में कभी तो व्यक्ति जानबूझकर पाप करता हुआ दिखाई देता है, लेकिन जीवन में कई बार ऐसे भी अवसर दिखाई देते हैं कि जब व्यक्ति बुराई नहीं करना चाहता है, लेकिन फिर भी उसके जीवन में बुराई और पाप आ जाते हैं। इसीलिए अर्जुन ने भगवान से यह जिज्ञासा प्रकट की कि न चाहते हुए भी व्यक्ति की बुराइयों में जो प्रवृत्ति होती है, इसके पीछे कौन है। अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः।
श्री रामचरितमानस में मारीच के संदर्भ में भी यही सूत्र दिया गया है। मारीच स्वर्ण मृग बनकर छल करता है और जनक नंदिनी श्री सीता जी के हरण में सहायक बनता है। इसके आध्यात्मिक स्वरूप का वर्णन करते हुए गोस्वामी जी कहते हैं कि हमारा जो चंचल मन है, वही मारीच है। गोस्वामी जी ने मारीच के संदर्भ में जिस शब्द रचना का प्रयोग किया, वह बड़ा विरोधाभासी है। आप जब किसी को संबोधित करेंगे तो या तो उसे सज्जन कहेंगे या दुष्ट कहेंगे। लेकिन इस छोटे से प्रसंग में गोस्वामी जी ने मरीच के लिए इन दोनों ही विशेषणों का प्रयोग किया है। एक ओर तो गोस्वामी जी कहते हैं कि अंतर प्रेम तासु पहचाना, मुनि दुर्लभ गति दीन ही सुजाना। मारीच के आंतरिक प्रेम को पहचान कर भगवान ने उसे वह गति दी जो मुनियों के लिए भी दुर्लभ है। किंतु अगली पंक्तियों में तुलसीदास जी ने कह दिया कि खल बधि तुरत फिर रघुबीरा। दुष्ट मरीच का वध करके भगवान राम लौटे। इसे पढ़कर बड़ा विचित्र सा लगता है कि दोनों में से किसे प्रमाणिक माने। और वस्तुतः यही हमारे और आपके जीवन का भी यथार्थ सत्य है। यदि हम अपने मन के संदर्भ में विचार करें कि मन दुष्ट है कि भक्त है तो हमें यही दिखाई देगा कि मन में एक ओर तो बड़ी भक्ति है, बड़ा स्नेह है, पर दूसरी ओर कभी-कभी यह भी दिखाई देता है कि मन में तो पाप तथा दुष्टता की पराकाष्ठा है। मन का यह जो विरोधाभासी चित्र है, वही मारीच के चरित्र में भी दिखाई देता है। गोस्वामी जी कहते हैं कि जब हम कपट तथा छल करते हैं तो उसे दुष्ट छोड़कर और क्या कहा जाए। मारीच इस कला में बड़ा निपुण है। रावण को भी ऐसा लगता है कि लंका में मारीच से बढ़कर बहुरूपिया कोई दूसरा नहीं है, इसीलिए रावण को भी उसकी सहायता लेनी पड़ी। ठीक इसी प्रकार संसार में सबसे बड़ा बहुरूपिया हमारा मन ही है। मन कितने रूप बना लेता है, इसका कोई ठिकाना नहीं। और जिस मन रूपी मारीच के छल और कपट ने भगवान और भक्ति के बीच दूरी उत्पन्न कर दी, प्रगटत दुरत करत छल भूरो, यही विधि प्रभु ही गय दूरी। ऐसे पात्र को यदि हम दुष्ट न कहें तो और क्या कहें। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न यह है कि उसी मारीच को भगवान गति दे रहे हैं। किसी जिज्ञासु ने गोस्वामी जी से पूछा कि ऐसे व्यक्ति को इतनी श्रेष्ठ गति देना क्या न्याय संगत है? यह भी क्या कोई दुष्टता का पुरस्कार है? इसका उत्तर देते हुए गोस्वामी जी कहते हैं कि यद्यपि एक ओर तो यह दूरी पैदा करने वाला तथा छली कपटी दिखाई देता है, पर दूसरी ओर मारीच की जो चेष्टा है, वही जीव के मन का वास्तविक चित्र है। मारीच पहले प्रभु के पास आता है, फिर वहाँ से भागता है। ठीक यही हमारे जीवन में भी होता है, क्योंकि हम भगवान के चरणों का ध्यान करते हैं तो मन भगवान के चरणों की ओर जाता है, पर वह कितनी देर के लिए वहाँ ठहरता है। हम मंदिर में गए, भगवान के दर्शन हुए, लेकिन इसके पश्चात मन फिर अपने स्वभाव का परिचय देता हुआ भाग खड़ा होता है। एक क्षण भगवान में रहना और दूसरे ही क्षण भगवान को छोड़कर भागना, बस यही मन का स्वभाव है। लेकिन इतना होते हुए भी मारीच के जीवन का एक दूसरा पक्ष यह है कि मारीच प्रेमी भी है। मारीच के इस दूसरे पक्ष पर दृष्टि डालने से ऐसा लगता है कि वह प्रभु के निकट आ गया है। मारीच जब दूर भागने लगा तो साथ साथ पीछे लौट लौट कर देखने भी लगा और इस कार्य के पीछे उसकी भावना बड़ी अनोखी है। उसने मानो भगवान से कहा, प्रभु, मैं तो आपसे दूर हटने की चेष्टा कर रहा हूँ, लेकिन आप ही कृपा करके मेरे पास चले आइए। मैं साधना के द्वारा, सत्कर्म के द्वारा तो आपको पाने योग्य नहीं हूँ, पर यदि कृपा के द्वारा आप मुझे स्वीकार करना चाहें तो स्वीकार कर लीजिए। और तब इस दौड़ में मन हार गया और प्रभु जीत गए। रामायण में वर्णन यही आता है कि भगवान को मारीच ने अपने पीछे जितना दौड़ाया, उतना किसी और ने नहीं दौड़ाया। भगवान राम को बड़ी साधना करनी पड़ी उस मारीच को साधने में। गोस्वामी जी ने कहा कि भगवान राम जिस समय मारीच के पीछे भागे तो उन्होंने चार क्रियाएँ की। उन चारों क्रियाओं का वर्णन करते हुए गोस्वामी जी कहते हैं कि पहले तो भगवान राम मृग के पीछे दौड़ते हैं, पर जब मृग छप जाता है तो उसे देखने के लिए, खोजने के लिए कि मृग कहाँ छिप गया है, भगवान राम इतना झुक जाते हैं कि मस्तक को ज़मीन पर लगा देते हैं। और जब वह दिखाई पड़ जाता है तो निशाना साधने के लिए बड़े ध्यान से उसकी ओर देखते हैं और दौड़ते दौड़ते भगवान राम भी जब थक जाते हैं। तुलसीदास जी गीतावली रामायण में कहते हैं कि प्रभु की इन्हीं सारी चेष्टाओं को मैंने अपने उद्देश्य हृदय में बसा लिया है। सोहति मधुर मनोहर मूर्ति हेम हरिन के पाछे, धावनी नवनि बिलोकनी बिथकनी बसई तुलसी उर आछे। प्रभु ने पूछा कि इन चार क्रियाओं को ही तुमने हृदय में क्यों बसा लिया? गोस्वामी जी ने कहा, प्रभु, मैंने भक्तों को तो इन चारों चेष्टाओं को करते देखा है, पर भगवान को नहीं देखा। हाँ, भक्त तो भगवान की ओर दौड़ता ही है।
प्रभु आगमन श्रवण सुनि पावा, करत मनोरथ आतुर धावा। पर मारीच के प्रसंग में तो उल्टा दृश्य दिखाई पड़ा कि आप ही उसके पीछे दौड़ रहे हैं। भक्त भगवान के सामने नवता है, झुकता है, पर यहाँ पर आप ही झुके हुए हैं। भक्त भगवान की ओर एक टक देखता है, पर यहाँ बिलोकनी आपकी ओर से हो रही है। और भक्त जब भगवान को देखता है तो उसके नेत्र थक जाते हैं, थके नयन रघुपति छवि देखे। लेकिन प्रभु आज तो आप ही थके हुए दिखाई दे रहे हैं। इस प्रकार मानो साधक हो गए भगवान और साध्य हो गया भक्त। तुलसीदास जी का अभिप्राय है कि या तो मन चंचलता को छोड़कर भगवान के पास जाए या फिर भगवान ही साधना करके मन को पकड़ने की चेष्टा करें। इस दौड़ में अंत में ईश्वर जीत गया। मन के ऊपर प्रभु का बाण चला और जब मारीच को वह बाण लगा तो मारीच मरने लगा और मरते समय उसने प्रभु का नाम लिया। गोस्वामी जी ने कितनी बढ़िया बात लिखी। उन्होंने कहा कि माला मिलने पर, पुरस्कार मिलने पर तो नाम लेने वाले देखे थे, पर बाण लगने के बाद भी जिसकी प्रीति नष्ट नहीं हुई उसकी भला हम दुष्ट कैसे कहें। हमको इसके जैसा कोई शिष्य भी नहीं दिखाई देता। मारीच का एक रूप और है, और जब यह स्वेच्छा से विश्वामित्र के यज्ञ को आकर नष्ट करता है, जब मन अपनी इच्छा से पाप की ओर बढ़ता हुआ दिखाई देता है, पर यह जो कपट मृग बनकर छलने की चेष्टा करता है उसे मारीच ने अपनी इच्छा से नहीं किया। अपितु मारीच ने प्रारंभ में तो रावण को भी यही समझाने की चेष्टा की कि इस प्रकार का कार्य नहीं करना चाहिए, लेकिन रावण ने मन को बाध्य कर दिया कि अगर तुमने एक शब्द भी मेरे आदेश के उत्तर में कहा तो मैं तुम्हारा वध कर दूंगा। विनय पत्रिका में गोस्वामी जी कहते हैं कि रावण मूर्तिमान मोह है। मोह दस मौली तद भ्रांत अहंकार पाकार्जित काम विश्राम हारी। तथा मृग जो है वह व्यक्ति का चंचल मन है, और मन कभी तो जानबूझकर छल कपट का आश्रय लेता है या कभी मोह ही बलपूर्वक उसे बाध्य करता है कि तुम छल करो, कपट करो। इस प्रकार से गीता में अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय, न चाहते हुए भी यह जो शब्द कहा गया, रामायण में मारीच के प्रसंग में इसका विस्तार कर दिया गया। अर्जुन ने जब पूछा कि महाराज व्यक्ति न चाहते हुए भी बुराई करने लग जाता है, इसके पीछे कौन है, तो श्री कृष्ण उत्तर देते हुए कहते हैं, काम एष क्रोध एष रजो गुण समुद्भवः महाशनो महापाप्मा विद्धयेन मिह वैरिणम।
अंतःकरण में रहने वाला जो काम है अथवा काम से उत्पन्न होने वाला जो क्रोध है या जो मोह की वृत्ति है, यही हमें बलपूर्वक बुराई की दिशा में प्रेरित करते हैं। इसीलिए भगवान कृष्ण कहते हैं, जही शत्रु महाबाहो काम रूपम दुरासदम। अर्जुन, वस्तुतः सबसे बड़ा शत्रु तो काम है। काम को जीत लेना ही सबसे बड़ी वीरता है। भगवान कृष्ण ने काम को मुख्य विकार के रूप में प्रस्तुत किया है। रामचरितमानस में प्रधान शत्रु के रूप में मोह की ओर संकेत किया गया है। यद्यपि दोनों में भिन्नता दिखाई दे रही है, पर अगर विचार करके देखें तो दोनों में बड़ा घनिष्ठ संबंध दिखाई देगा। गोस्वामी जी विनय पत्रिका में जो यह कहते हैं कि मेघनाथ काम है और रावण मूर्तिमान मोह है, इसका अर्थ है कि मानो पिता मोह है और बेटा काम है, पर दोनों में बड़ा कौन है, यह कहना कठिन है। एक दृष्टि से देखें तो बाप से बेटे का जन्म हुआ, इसीलिए बाप ही बड़ा है। काम का जन्म मोह से होता है, इसीलिए मूल में मोह विद्यमान है। पर दूसरी दृष्टि से देखें तो यह भी पढ़ने को मिलता है कि जिनसे रावण हार गया उनको भी मेघनाथ ने हरा दिया। कहा जाता है कि रावण और इंद्र के युद्ध में रावण की पराजय हुई, पर मेघनाथ ने इंद्र को भी बांधकर रावण के चरणों में डाल दिया। इस प्रसंग को पढ़कर तो ऐसा लगता है कि जैसे मोह की अपेक्षा भी अधिक शक्तिशाली शत्रु काम है। रामायण के अंत में मोह रूपी रावण मर जाता है और गीता में भी इसी की पुष्टि की गई है। भगवान कृष्ण ने कहा, अर्जुन, सारी गीता सुनने का फल तुम्हें क्या मिला? अर्जुन ने कहा, महाराज, नष्टो मोह, मेरे जीवन से मोह मिट गया। गीता में भी काम तथा मोह के मिटने का वर्णन है और रामायण का भी संकेत यही है कि मिटाना तो दोनों को ही है। भगवान कृष्ण ने जो क्रम दिया, रामायण में भी ठीक उसी क्रम का पालन किया गया। रामायण की परंपरा यही है कि पहले मेघनाथ की मृत्यु होती है और फिर रावण की मृत्यु होती है। पहले काम पर प्रहार तथा बाद में मोह का विनाश। भगवान कृष्ण भी गीता के मध्य में अर्जुन को यही आदेश देते हैं, जही शत्रु महाबाहो काम रूपम दुरासदम। अर्जुन, तुम सबसे बड़े शत्रु काम को जीतो। और अंत में अर्जुन ने कहा, महाराज, काम को नष्ट करने का आदेश तो आपने दिया ही था और अब अंत में मोह नष्ट हो गया। भगवान कृष्ण आदेश देते हैं कि आंतरिक शत्रुओं को जीतने में ही वीरता है। और भगवान राम भी अपने विभीषण को उपदेश देते हुए कहते हैं कि विभीषण, केवल बहिरंग युद्ध की ओर ही दृष्टि मत डालो, अपितु महा अजय संसार रिपु जीति सकई सो वीर, जाके असरथ होई दृढ़, सुनहु सखा मति धीर।
मित्र, जिस व्यक्ति के पास ऐसा दृढ़ रथ होता है, वह व्यक्ति वस्तुतः आंतरिक शत्रुओं को जीतने में समर्थ होता है और यही वीरता की सबसे बड़ी कसौटी है। गीता में भी आंतरिक शत्रुओं को जीतने का उपदेश है, क्योंकि आंतरिक शत्रुओं से ही बाहरी शत्रुओं का जन्म होता है। अगर हम केवल बाह्य जगत के शत्रुओं को देखें और अंतर के शत्रुओं को न देखें तो उसका परिणाम होगा कि हम पराजित हो जाएँगे। रामायण तथा महाभारत का युद्ध केवल ऐतिहासिक युद्ध होता तो वह उस युग में समाप्त हो गया था और उसकी उपयोगिता भी केवल उसी समय के लिए थी कि जब वह युद्ध लड़ा गया। त्रेता युग में जब रावण समाप्त हो गया तथा द्वापर में जब दुर्योधन समाप्त हो गया तो फिर रामायण और महाभारत पढ़कर हम क्या करेंगे? पर ऐसी बात नहीं है। रामायण तथा महाभारत की त्रेता तथा द्वापर युग में जितनी उपयोगिता थी, आज भी उतनी ही है, कम नहीं हुई है। एक बार मैं श्री राम विवाहोत्सव पर अवध गया था। बड़ा मधुर दिन था। श्री अवध में चारों ओर विवाहोत्सव मनाया जा रहा था। उस समय मेरे मन में यह प्रश्न उठा कि जो विवाह त्रेता युग में हुआ था, उस विवाह का उत्सव हम लोग आज भी हर वर्ष और हर मंदिर में मना रहे हैं। इसकी क्या सार्थकता है? त्रेता युग में भगवान राम का जन्म हुआ, किंतु हम लोग जो हर वर्ष जन्मोत्सव मनाते हैं, इसकी क्या आवश्यकता है? वस्तुतः यह भक्त का एक ऐसा दृष्टिकोण है, जिसके बिना हमारे जीवन की भक्ति अधूरी रह जाएगी। रामायण, भागवत, महाभारत पढ़ना अधूरा रह जाएगा, दर्शन अधूरा रह जाएगा। इस दृष्टिकोण को हम भक्त और भगवान के संवाद को एक दृष्टांत के रूप में देख सकते हैं। एक भक्त जब भगवान के विवाह के लिए मंडप बनाने लगा तो प्रभु ने मुस्कुराकर एक व्यंग भरा प्रश्न करते हुए भक्त से कहा कि मेरे विवाह के लिए महाराज जनक ने तो बड़ा दिव्य मंडप बनाया था, वैसा मंडप तो तुम बना नहीं पाओगे। फिर तुम इतना परिश्रम क्यों कर रहे हो? भक्त ने बहुत सुंदर उत्तर दिया। उसने कहा, महाराज, उस विवाह में महाराज जनक के मंडप में एक कमी रह गई थी, उसे दूर करने के लिए ही मैं मंडप बना रहा हूँ। प्रभु ने मुस्कुराकर पूछा, अरे, महाराज जनक के मंडप में भी कोई कमी रह गई थी क्या? भक्त ने कहा, महाराज, कमी यह थी कि यद्यपि महाराज जनक के मंडप में महाराज दशरथ थे, जनक थे, शतानंद थे, वशिष्ठ थे, विश्वामित्र थे, अयोध्यावासी थे, जनकपुरवासी थे, लेकिन मैं नहीं था। पर मैंने जो यह मंडप बनाया है, इसमें मैं भी सम्मिलित रहूँगा। अगर मैं यह मानूं कि विवाह को केवल महाराज दशरथ और महाराज जनक ने देखा तो फिर मुझे क्या मिला? वस्तुतः हमें तो आनंद तब आता है जब हम कहते हैं कि भक्त उसे अगर केवल भूतकाल के इतिहास में पढ़े तो उसे ऐसा लगता है कि जैसे आनंद अभी अधूरा है।
गोस्वामी जी विनय पत्रिका में दृष्टांत देते हुए कहते हैं कि जैसे कोई व्यक्ति सुस्वादु व्यंजनों का नाम लेकर अगर दिन रात उनका वर्णन करता रहे तो भी उन व्यंजनों का स्वाद व्यक्ति को नहीं आएगा। उसका आनंद तो उसी को आएगा जो खाई जोई सो जाने। वस्तुतः उस भोजन को खाने वाला जो उसके द्वारा तृप्ति पा रहा है, वह जानता है कि उस भोजन के स्वाद को। रामायण और महाभारत में भक्ति की यह दृष्टि जब तक हमसे नहीं जुड़ जाती, तब तक उसकी सार्थकता नहीं है। यद्यपि विवाह जैसे मांगलिक कार्य में सम्मिलित होने में तो जरा अधिक आनंद आता है, पर याद रखिएगा, भगवान की लीला केवल विवाह ही नहीं है, अपितु आगे भी है। और जब भगवान युद्ध करने चले तो हमें और आपको यह देखना है कि हम इस युद्ध में भाग ले रहे हैं कि नहीं। गोस्वामी जी भगवान की हर लीला में सम्मिलित होते हैं। भगवान शंकर जी सारी लीलाओं में भाग लेते हैं। श्री राम के जन्मोत्सव के आनंद का वर्णन करते हुए तो शंकर जी कहते ही हैं कि पार्वती, प्रभु के जन्मोत्सव का आनंद लेने के लिए मैं तथा काकभुशुंडी दोनों ही मनुष्य रूप धारण करके अयोध्या पहुँच गए। औरऊ एक कहूँ निज चोरी, सुनु गिरजा अति दृढ़ मति तोरी। काग भुसुंडी संग हम दोऊ, मनुज रूप जा नहीं नहीं को परमानंद प्रेम सुख फूले, बीथिन फिरही मगन मन भूले। किंतु आगे चलकर शंकर जी, जो पार्वती जी ने पूछा, महाराज, जब लड़ाई हो रही होगी तब तो आप दूर ही रहे होगे। शंकर जी ने कहा, नहीं नहीं, हम हूँ उमा रहे ते ही संगा, देखत रामचरित रन रंगा। पार्वती, मैंने बाल लीला का आनंद लिया, युद्ध क्षेत्र में भगवान की युद्ध लीला का भी आनंद लिया। मैं तो भगवान राम की हर लीला में प्रभु के साथ रहता हूँ। तुलसीदास जी रामायण के साथ साथ विनय पत्रिका तथा गीतावली की रचना इसीलिए करते हैं क्योंकि रामचरितमानस से ऐसा लगता है कि जैसे इसमें त्रेता युग के भक्तों से भगवान के नातों का वर्णन है। पर विनय पत्रिका और गीतावली को पढ़कर लगता है कि इसमें गोस्वामी जी भगवान से अपने नाते का वर्णन करते हैं। विनय पत्रिका के एक पद में गोस्वामी जी भगवान से अपने संबंध और नाते का वर्णन करते हुए कहते हैं, ब्रह्म तू हूँ जीव तू ठाकुर हूँ चेरो। महाराज, आप ब्रह्म हैं, मैं जीव हूँ, आप मेरे स्वामी हैं, मैं आपका सेवक हूँ। विनय पत्रिका के एक दूसरे पद में तुलसीदास जी कहते हैं, प्रभु एक बार आप अपने मुँह से कह दीजिए कि तुलसी तू मेरा है। बारक कहिए कृपालु तुलसीदास मेरो।
इसका अभिप्राय है कि हमारे जीवन की पूर्णता इसमें नहीं है कि श्री भरत और श्री लक्ष्मण जो इत्यादि से भगवान का क्या संबंध है, वरन हमारे जीवन की परिपूर्णता तो हमारा जो संबंध प्रभु से है उसमें है। और तभी हमको आनंद भी आएगा। गीतावली रामायण में तो तुलसीदास जी ने हर प्रसंग में अपने को जोड़ने की शैली अपनाई है। बालकांड में बालक राम गहरी नींद में सोए हुए हैं। कौशल्याम्बा उन्हें जगा रही हैं। भोर भयो जागहु रघुनंदन। माँ ने कहा, राघवेंद्र, प्रातः काल हो गया, अभी भी तुम सो रहे हो, उठो तो। परंतु प्रभु उठ नहीं रहे हैं। यद्यपि प्रभु को माँ का स्वर सुनाई दे रहा है, किंतु अचानक एक पुरुष स्वर भी प्रभु को सुनाई पड़ा और वह पुरुष थे स्वयं तुलसीदास जी। कौशल्या जी के पीछे से अचानक वे भी कह उठे, माँ इतनी देर से जगा रही हैं, आप उठिए ना। गोस्वामी जी की बात सुनकर प्रभु को हँसी आ गई और वे उठकर बैठ गए। बालक राम ने कहा, तुलसीदास, माँ जगा रही थी, यह तो मैं समझ गया, पर यह तुमको बीच में बोलने की क्या आवश्यकता थी? क्या मैं माँ का स्वर नहीं सुन रहा था? तुलसीदास जी ने कहा, महाराज, आपको उठाना तो हम दोनों ही चाहते थे, पर हम दोनों की अलग अलग भावना थी। माँ का दूसरा विचार था, पर इसमें मेरा स्वार्थ था, इसीलिए मैं भी यहाँ पर बोल पड़ा। प्रभु ने पूछा कि माँ की क्या भावना थी? गोस्वामी जी ने कहा, महाराज, माँ को यह चिंता है कि बालक रात को जल्दी सो गया था, अब अधिक देरी हो गई तो इसे भूख भी लग गई होगी, इसीलिए जल्दी से उठकर कलेऊ करे। इस प्रकार माँ तो आपको खिलाने के लिए व्यग्र है। भगवान ने पूछा कि जगाने के लिए तुम्हारा क्या उद्देश्य है? उन्होंने कहा, महाराज, माँ वाली चेष्टा तो अपने वश में है नहीं कि आपकी भूख मिटाए, बल्कि मैं तो यह चाहता हूँ कि आप शीघ्रता से उठिए, और उठिए ही नहीं अपितु मन भाव तो कलेऊ की जई और तुलसीदास कहाँ झूठनी दी जई। महाराज, जब आप कलेऊ कर लेंगे तभी तो मुझे प्रसाद मिलेगा, इसीलिए आपको जल्दी भले ही ना हो, पर मुझे तो जल्दी है, मुझे तो बेचैनी यह है कि मेरी भूख कैसे मिटे। इसका अभिप्राय है कि जब तक हम भगवान की लीला के साथ, चरित्र के साथ, घटनाओं के साथ जुड़ नहीं जाते, तब तक समग्र अर्थों में उनका आनंद नहीं ले सकते। रामायण का आनंद अनगिनत रूपों में लिया जा सकता है। रामकथा सबके लिए है, यह विद्वान ही नहीं अपितु जन की वस्तु है।
रामायण का सूत्र भी यही है कि यह विद्वान तथा साधारण जन दोनों के लिए समान रूप से उपयोगी है। बुद्ध विश्राम सकल जन रंजनी, सकल जन रंजनी शब्द चुनने का अभिप्राय है कि साधारण जनता अगर मनोरंजन का रस लेना चाहती है तो इसमें मनोरंजन भी है। साधारण जन का माध्यम मन है और विद्वान का माध्यम बुद्धि है। यह तो आनंद लेने की अपनी अपनी शैली है। बुद्धिमान व्यक्ति मनोरंजन से संतुष्ट नहीं होगा, उसे दूसरी स्थिति चाहिए और वह स्थिति विश्राम की स्थिति है। रामचरितमानस में इन दोनों का सामंजस्य है। रामचरितमानस में कथा श्रवण के तीन स्तर हैं। मन के स्तर पर इससे मनोरंजन होता है। बुद्धि के स्तर पर अगर व्यक्ति समझने का प्रयत्न करे तो उसे यह प्रेरणा मिलती है कि इन घटनाओं के द्वारा हमें क्या सीखना है। और अब चित्त से वह कथा जुड़ जाती है तो केवल प्रेरणा ही नहीं मिलती, अपितु तब पढ़ने तथा सुनने वाला स्वयं रामायण का एक पात्र बन जाता है, महाभारत का एक पात्र बन जाता है। और जब हम भी एक पात्र बन जाएं, उस घटना से जुड़ जाएं, रामायण में महाभारत में सम्मिलित हो जाएं और चाहें तो दोनों में ही सम्मिलित हो जाएं, तब तो जो आनंद त्रेता और द्वापर युग वालों को भी नहीं मिला होगा वह हमें मिल जाएगा, क्योंकि उन लोगों ने तो अपने अपने युग में अलग अलग आनंद प्राप्त किया, पर हम तो दोनों युगों का एक साथ आनंद प्राप्त कर सकते हैं। कई बार लोग कहा करते हैं कि भगवान राम मर्यादा पुरुषोत्तम हैं तथा भगवान कृष्ण लीला पुरुषोत्तम। यह बिल्कुल अधूरा कथन है। वस्तुतः सत्य तो यह है कि भगवान राम मर्यादा पुरुषोत्तम भी हैं और लीला पुरुषोत्तम भी हैं, क्योंकि दोनों ही पूर्ण हैं और दोनों में समस्त लीला और मर्यादाएं विद्यमान हैं। भगवान कृष्ण न प्रेम की लीला का विस्तार वृंदावन में पहले कर दिया और मर्यादा की लीला का विस्तार द्वारका में बाद में किया, किंतु भगवान राम ने अयोध्या में मर्यादा की लीला पहले की और चित्रकूट में प्रेम की लीला का विस्तार बाद में किया। इस प्रकार दोनों ने दोनों ही प्रकार की लीलाएं की हैं। और इसका सबसे बड़ा लाभ यह है कि व्यक्ति की मनस्थिति तो बदलती रहती है, अतः वह अपनी प्रत्येक मनस्थिति के अनुसार चाहे जिस लीला का आनंद जब चाहे ले सकता है। नवरात्रि आदि में जो नवान्न पाठ होता है, उसमें जब राज तिलक के प्रसंग में यह चौपाई पढ़ी जाती है कि प्रथम तिलक वशिष्ठ मुनि कीन्हा, उसके साथ ही एक सज्जन आते हैं और वे तिलक करते हैं भगवान के माथे पर। इसका अर्थ यही हुआ कि जो प्रथम तिलक लगा रहे हैं वे ही तो उस समय के वशिष्ठ मुनि हो गए, क्योंकि उस लीला में वशिष्ठ मुनि ने तिलक लगाया था। और जिस पाठ में आप तिलक लगा रहे हो तब तो उस समय आप ही वशिष्ठ हैं। इस संदर्भ में मुझे अपना ही संस्मरण याद आता है।
नवरात्रि के अवसर पर दिल्ली में प्रवचन चल रहा था। प्रवचन के साथ प्रातः पाठ का क्रम भी चल रहा था। वहाँ पर राज्याभिषेक वाले दिन प्रातःकाल पाठ में मुझसे लोगों ने अनुरोध किया कि आप ही तिलक लगा दीजिए। कुछ क्षणों के लिए तो मैं वशिष्ठ के भावों में डूब गया और मैंने तिलक लगा दिया। इस प्रकार मैंने प्रातःकाल वशिष्ठ का आनंद लिया। पर सायंकाल जो प्रवचन चल रहा था, उसमें मैं केवट प्रसंग कह रहा था और उस समय मैं केवट के भावों में डूब गया। इस तरह मैंने तो दोहरा आनंद लिया, सुबह वशिष्ठ का और शाम को केवट का। इतना आनंद तो उन दोनों को भी नहीं मिला होगा जो मुझे मिल गया। आपको यदि तिलक लगाना हो तो वशिष्ठ बनना पड़ेगा और चरण पखारना हो तो केवट बनना पड़ेगा। और जिस समय आपकी जो बनने की मनस्थिति हो, उस समय वही बन जाइए। आपके मनोराज्य में जिस भाव की लीला चल रही हो, उसी लीला में अपने आप को सम्मिलित कर दीजिए। जब हम महाभारत और रामायण से जुड़ जाते हैं, तब यह सत्य केवल त्रेता या द्वापर का सत्य न होकर हमारे वर्तमान का भी सत्य बन जाता है। और तब लीला का आनंद कितना बढ़ जाता है, यह तो अनुभव का ही विषय है। श्रीमद् भागवत में भी यह प्रश्न उठाया गया कि भगवान अवतार क्यों लेते हैं। अगर रावण या कंस को मारने के लिए ही अवतार लें तो यह बात न जचने वाली है, क्योंकि जिसके संकल्प से सृष्टि का विनाश और सृजन दोनों होते हैं, उस ईश्वर को किसी को मारने के लिए जन्म लेना पड़े, यह बात बड़ी हास्यास्पद सी लगती है। इस प्रश्न का उत्तर देते हुए भागवतकार कहते हैं कि न ते भेषस्य भवस्य कारणम बिना विनोदम वत तर्कयामहे। महाराज, इनको तो आप वैसे भी मार सकते थे, पर लीला का विस्तार नहीं कर सकते थे। इसीलिए आप तो वस्तुतः लीला का आनंद देने के लिए ही अवतार लेते हैं। लीला के आनंद का तात्पर्य है कि जिस काम को एक मिनट में कर सकते हो, उसे आनंद लेते हुए दो घंटों में पूरा करें। हम देखते हैं कि लीला में बाँस का बना हुआ धनुष नाट्य मंच पर रखा रहता है और फिर जनक के बंदी आकर जनक की प्रतिज्ञा की घोषणा करते हैं कि जो धनुष को तोड़ देगा, उससे श्री सीता जी का विवाह होगा। फिर एक एक करके राजा उठते हैं और वे धनुष को उठाने की चेष्टा करते हैं। उनमें से कोई थक जाता है, कोई गिर पड़ता है। इस दृश्य को देख देख कर दर्शक बड़ा आनंद लेते हैं। अगर सचमुच तोड़ने को कह दिया जाए, तब तो एक छोटा सा बच्चा भी उस धनुष को तोड़ सकता है। परंतु अभिनेता का काम बस यही है कि नाटक में उसे वही दिखाना है जो उससे कहा गया है। उसकी कला इसी में है कि वह शक्ति युक्त होते हुए भी अपनी असमर्थता का प्रदर्शन करे। अपनी भुजा की वास्तविक शक्ति दिखाने में उसकी कला नहीं है।
मैंने एक संस्मरण पढ़ा था कि किसी रामलीला में रावण का अभिनय करने वाले को एक बार जलपान ठीक से नहीं दिया गया। इससे वह मन ही मन रुष्ट हो गया। बाद में जब जनक की सभा में वह गया और जनक के बंदी ने महाराज जनक की प्रतिज्ञा सुनाई तो उसने धनुष को उठाकर तोड़ दिया और बोला, जनक, मैंने धनुष को तोड़ दिया, अब सीता का विवाह मुझसे करो। किंतु जो जनक बना था, वह व्यक्ति बड़ा ही प्रत्युपन्नमति था, बुद्धिमान था। उसने तुरंत बिगड़कर सेवकों से कहा कि तुम लोग कहाँ से यह नकली धनुष उठा लाए? जाओ, शंकर जी का असली धनुष उठा कर लाओ। और तब कहीं जाकर नाटक की रक्षा हो पाई। नाटक का उद्देश्य तो विस्तार है। जो नाटक में दो घंटे में होता है, वह तो वस्तुतः दो मिनट की घटना होती है। लेकिन दो मिनट को दो घंटों में इसलिए फैलाया जाता है ताकि दर्शकों को आनंद मिले, क्योंकि रसानुभूति के लिए विस्तार की आवश्यकता होती है। इसीलिए रावण या कंस को मारने के लिए तो प्रभु को आने की कोई आवश्यकता नहीं थी, किंतु भगवान वस्तुतः आनंद देने तथा आनंद लेने के लिए ही विश्व के रंगमंच पर अवतार लेकर लीला का विस्तार करते हैं। और विस्तार का लाभ यह है कि यद्यपि यह विस्तार तो सच्चा नहीं है, पर विस्तार नाटक में जो संदेश है वह सत्य है। विस्तार में एक बुरे व्यक्ति की मृत्यु दिखाई गई, किंतु न तो मरने वाला मरा या हारा और न ही मारने वाला जीता। पर ऐसा दिखाने का अभिप्राय सामने वाले व्यक्ति के मन पर यह प्रभाव डालना है कि जो अन्याय करता है उसको इस प्रकार से कष्ट और दंड भोगना पड़ता है कि उसको देखने के बाद दर्शक बुराई छोड़ दे। इस प्रकार मानो नाटक देखते समय मनोरंजन का आनंद और जब नाटक देखकर लौटे तो उसके उपयोग का आनंद, उसे जीवन में उतारने का आनंद। इस तरह से हमारे जीवन में दोनों का सामंजस्य होना चाहिए। भगवान कृष्ण ने श्रीमद् भागवत तथा महाभारत के रूप में लीला का विस्तार किया और श्री राम की लीला का विस्तार तो अनेकानेक रामायणों में, पद्म पुराण तथा रामचरितमानस इत्यादि में है ही। पर प्रश्न यह है कि उसका उद्देश्य क्या है, तात्पर्य क्या है। इस पर विचार करेंगे तो आपको नाटक का पूरा आनंद मिलेगा। श्रीमद् भागवत में बताया गया कि भगवान का पार्षद तीसरे जन्म में शिशुपाल बना। इसके द्वारा दो सूत्र मिल गए। एक तो यह कि जिस प्रकार नाटक में हमें यह पता रहता है कि कौन व्यक्ति क्या बना है, इसी प्रकार इसमें भी परिचय दे दिया गया कि अमुक चरित्र का निर्वाह अमुक पात्र कर रहा है। और दूसरी ओर अगर उसे जीवन के संदर्भ में देखें तो इसमें एक बड़ा भारी संदेश है, क्योंकि यह जो कहा गया कि साक्षात भगवान के द्वारपाल जय और विजय भी जब रावण और कुंभकर्ण बन सकते हैं, शिशुपाल तथा दंतवक्र बन सकते हैं, हिरण्याक्ष और हिरण्यकशिपु बन सकते हैं, तब फिर हमें तो और भी सजग रहना चाहिए।
जिस प्रकार जय और विजय भगवान के द्वारपाल थे, इसी प्रकार से जीव भी भगवान का ही अंश है। और जो भूलें इन पात्रों के जीवन में विकृति की सृष्टि कर देती हैं, वे भूलें हमसे न हों। इसके लिए जीव को सर्वदा सावधान रहने की आवश्यकता है। आगे चलकर लड़ने की कला का जो विस्तार है, वह भी अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जीवन में चाहे बाहर लड़ना पड़े और चाहे भीतर लड़ना पड़े, दोनों ही बड़े कठिन कार्य हैं। रामचरितमानस में प्रश्न उठाया गया कि क्या बाहर की लड़ाई जीत लेना ही अंतिम विजय है? इस संदर्भ में कभी कभी तो बड़ी विचित्र सी स्थिति यह दिखाई देती है कि जीतने वाला व्यक्ति उत्सव उल्लास मनाता है तथा गर्व में फूल जाता है और हारने वाला व्यक्ति क्रोध, ईर्ष्या तथा प्रतिहिंसा की भावना से भर जाता है। इस प्रकार विचार करके देखने से तो यही लगता है कि युद्ध के परिणाम स्वरूप एक को अभिमान मिला और दूसरे को ईर्ष्या मिली। इस प्रकार दोनों घाटे में ही रहे। इसकी प्रतिक्रिया क्या होती है, इसे इतिहास में देख सकते हैं, क्योंकि विजेता जब गर्व में फूलेगा तो पराजित व्यक्ति भी बदला लेने के लिए अवसर की खोज में रहेगा। और यह कोई आवश्यक नहीं है कि जो आज जीत गया है वह कल भी जीत ही जाएगा। रामायण में प्रताप भानु के प्रसंग में यह संकेत किया गया कि प्रताप भानु ने सारे संसार को जीत लिया, लेकिन उनमें से एक छोटे से देश का राजा ऐसा था कि जिसने यद्यपि उसके राज्य पर प्रताप भानु का अधिकार हो गया, परंतु प्रताप भानु से संधि नहीं की। जब वह राजा जंगल की ओर जाने लगा तो मंत्रियों तथा अन्य लोगों ने उसे सलाह दी कि प्रताप भानु के सामने टिकने की स्थिति में न हो तो समझौता कर लो, पर वह केवल कर लेकर तुम्हें पुनः सिंहासन पर बैठने की अनुमति दे देगा। तुम राज सिंहासन को छोड़कर क्यों जा रहे हो? किंतु राजा अभिमानी था। उसने कहा, हम कृपा से पाया हुआ सिंहासन लेकर क्या करेंगे? वह तो भीख वाला सिंहासन होगा। अतः इस सिंहासन को हम पुनः अपने पुरुषार्थ से प्राप्त कर लेंगे। किंतु राजा ने कहा, प्रताप भानु के सामने क्या आप टिक सकते हैं? और राजा ने कहा कि वह प्रताप भानु ही तो है ना, कोई बात नहीं, अभी तो दोपहर का सूर्य है, पर जब कभी शाम का सूर्य होगा तब हम इसे देख लेंगे। गोस्वामी जी ने शब्द भी ठीक यही लिखे, समय प्रताप भानु कर जानी, आपन अति असमय अनुमानी। इसका अभिप्राय है कि जिस विजय का अर्थ केवल क्षणिक विजय हो और जो अंत में दोनों के अंतःकरण में विपरीत प्रतिक्रिया उत्पन्न करे, उस विजय से साधारण व्यक्ति तो प्रसन्न हो सकते हैं, पर गंभीर व्यक्ति समझता है कि विजय का सही अर्थ यह नहीं है। वस्तुतः विजय का अर्थ दूरगामी होना चाहिए और यह अर्थ हमें परशुराम और भगवान राम के वार्तालाप में दिखाई देता है।
प्रश्न यह है कि भगवान राम तथा परशुराम परशुराम के वार्तालाप में कौन जीता और कौन हारा? केवल बाह्य दृष्टि से अगर देखें, तब तो परशुराम जी हार गए और भगवान राम जीत गए। किंतु भगवान राम तो परशुराम जी से बार बार यही कहते हैं कि सब प्रकार हम तुम सन हारे, क्षमहु विप्र अपराध हमारे। मैं तो सब प्रकार आपसे हार गया और परशुराम भगवान राम से कहते हैं, अनुचित बहुत कहो अज्ञाता, क्षमहु क्षमा मंदिर दो भ्राता। एक और यदि भगवान श्री राम परशुराम जी के चरणों में नमन करके कह रहे हैं कि कहु न कहा चरण कह माथा तो दूसरी ओर परशुराम जी कहते हैं कि प्रभु, आपको न पहचान करके मैंने कितनी बड़ी भूल कर दी। यह है वास्तविक विजय, क्योंकि इस विजय से न तो किसी के मन में जीत का अहंकार है और न ही पराजय की ग्लानि है। भगवान राम ने अगर अभिमान को न जीता होता तो वे परशुराम को कभी भी न जीतते, क्योंकि परशुराम जी तो बार बार युद्ध की चुनौती दे रहे थे। पर भगवान श्री राघवेंद्र ने कहा, महाराज, लड़ने से क्या होगा? वस्तुतः भगवान राम ऐसी कला जानते हैं कि जिससे नम्रता के द्वारा भी लड़ाई लड़ी जा सकती है, उद्दंडता के द्वारा लड़ाई लड़ी जाती है, यह तो सब जानते हैं, पर नम्रता के द्वारा युद्ध लड़ा जाता है, यह भगवान राम का कौशल है। इसका अभिप्राय है कि हमें पूज्य और गुरुजनों से टकराना पड़े तो हमारी विजय इस रूप में होनी चाहिए। परशुराम और श्री राम के संवाद से अगर यह अर्थ हमने लिया तो मानो ठीक अर्थ लिया। भगवान राम विभीषण से यही कहते हैं कि मित्र, महा अजय संसार रिपु जीति सकई सो वीर। और अर्जुन से भगवान कृष्ण कहते हैं, जहि शत्रुम महाबाहो काम रूप दुरासदम। साथ ही वे यह भी बताते हैं कि लड़ने की कला क्या है, युद्ध कैसे लड़ा जाता है और वास्तविक विजय का स्वरूप क्या है। नारायण नारायण।